ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। Srimad Bhagvatam चौथा कैंटो ग्यारहवां अध्याय और चौबीसवां श्लोक। न चैते पुत्रक भ्रातुर्हंतारो धनदानुगा विसर्गादान योत्सात् पुंसो देवम ही कारणम। हे पुत्र, Svāyambhuva Manu बता रहे ध्रुव महाराज को, हे पुत्र, कुबेर के अनुचर यक्षगण तुम्हारे भाई के वास्तविक मारने वाले नहीं है। प्रत्येक जीवात्मा का जन्म तथा मृत्यु तो समस्त कारणों के कारण परमेश्वर द्वारा होता है। इससे पहले परमेश्वर के बारे में बहुत चर्चा करी Svāyambhuva Manu ने कि जो वो परमेश्वर इतने महान हैं, समझने का मतलब ये है कि वो गलत कैसे हो सकते हैं जब उनकी इच्छा से एक पत्ता भी नहीं हिलता उनकी इच्छा के बिना, तो ऐसा कैसे हो सकता है कि कोई राक्षस, कोई दुष्ट हमें तंग कर दे, हमें मार दे? तो इसका मतलब भगवान हर जगह उपस्थित नहीं है, वो पुकारे जाने पर आते हैं। अब ऐसा तो नहीं है, यदि भगवान पुकारे जाने पर ही आते तो मेरी तो दिल धक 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 करना बंद कर देता। ये आत्मा इसके अंदर कहाँ टिकती? क्योंकि परमात्मा है इसलिए आत्मा टिकी हुई है हर कण के अंदर, क्योंकि परमात्मा है, पत्थर के अंदर भी परमात्मा है, आत्मा तो नहीं है। तो इसीलिए पत्थर एक पर्टिकुलर तरह से बिहेव करता है, है ना। इसीलिए जल पर्टिकुलर तरीके से बिहेव करता है, क्योंकि परमात्मा हर चीज़ के अंदर है, उसके लॉ को मेंटेन कर रहे हैं, है ना। तो ये समझने की बात है कि वो जो परमात्मा है वो कैसे गलत कर सकता है। श्रील प्रभुपाद बताते थे अक्सर, बड़ा सिंपल सा एग्जाम्पल कि पोस्टमैन यदि किसी के मरने की खबर लाया है तो पोस्टमैन को गोली से नहीं मारा जा सकता। जैसे कि रावण ने किया, जैसी खबर मिली, ओ रा, राम और वो लक्ष्मण और बानर समुद्र के किनारे आ गए, क्या छड़क खच गर्दन साहब। ये काम हम कैसे कर सकते हैं? वो तो पोस्टमैन था, वो तो इन्फॉर्मेशन देने आया था। हाँ, उसी तरह से हमारे जीवन में कोई व्यक्ति के कारण हमें दुख मिल रहा है, हम उसको कोसते हैं और पूरा जीवन उसको गलत साबित करने में लगा देते हैं। जिससे मिलेंगे अंदर जहर भरा रहता है। हाँ, क्यों हम जहर क्यों भरते हैं अंदर? क्योंकि हमें लगता है इस व्यक्ति की वजह से आज मेरी पोजीशन नीचे गिर गई, मैं गलत साबित हो गया, मेरे जीवन में दुख आ गए, उसका कारण ये व्यक्ति है। जबकि ऐसा हो ही नहीं सकता है, क्योंकि भगवान अगर हैं तो कोई व्यक्ति गलत कैसे कर जाए। तो हम इस बात को मान लें कि भगवान इतने भी शक्तिशाली नहीं है, हर जगह नज़र कोई कैसे पहुंचा देगा भला? भगवान इतने शक्तिशाली कैसे हो सकते हैं कि हर तरफ देख ले, ऐसा हो सकता है क्या कि कहीं पर किसी भी गली में, किसी भी नुक्कड़ में, किसी भी कीड़े के साथ, और तो और किसी भी कीड़े के साथ गलत ना हो। आप चल रहे हैं तो एक कॉकरोच मर गया, चींटी मर गई, तो इसका मतलब ये हुआ कि वो चींटी भी तभी मरेगी जब उसकी मृत्यु है। क्या इतना बड़ा सिस्टम है? इतना बड़ा सिस्टम है क्या?
अगर हम शास्त्रों को पढ़ते हैं तो इतना बड़ा सिस्टम तो है, है ना। जिस प्रकार से आप देखिए ये हवा पानी ये जो चल रही हैं चीज़ें, आपको जितना गहराई में प्रकृति में जाएंगे, जितने गहराई में साइंस में जाएंगे, उतना समझ में आएगा कि बहुत ही बड़ा सिस्टम चल रहा है कोई, हाँ, जो हमारी समझ से बिल्कुल बाहर है। इसलिए इस, इस सिस्टम में कोई गलती नहीं होती है, जैसे हमारे सिस्टमों में गलती होती है। इसका मतलब यही हुआ कि कोई हमारे साथ गलत नहीं कर रहा है, केवल और केवल हमारे कर्मों के अनुसार हमें कुछ सजा या अच्छी चीज़ें मिल रही हैं। इसका मतलब हमें करना है तो केवल ये कि हमें अपने कर्मों को सुधारना है, that's it, और उसको भगवान की सेवा में लगाना। एकमात्र काम ये करके हम अपने बच्चों को, खुद को सुखी बना सकते हैं। इस पे पूरा भरोसा करना चाहिए। यज्ञ अर्थात कर्मणा, भगवान की प्रसन्नता के लिए ही कर्म करो। एक कर्म करो, कर्म तो भगवान भी कहते हैं कर्म करो, पूजा करो, मतलब something people say like that कि भगवान कहते हैं कर्म करो, पर यज्ञ अर्थात कर्मणा, भगवान के लिए कर्म करो। इसमें सब स्टैंडर्ड मतलब नहीं, मतलब मत निकालिए। अरे परिवार को चलाना भी तो भगवान का ही कर्म हुआ ना। ये सच भी हो सकता है और झूठ भी हो सकता है। वास्तविकता में हम परिवार को कैसे चला रहे हैं, किसके लिए चला रहे हैं, हमारे चलाने का पर्पस क्या है, बहुत सारी चीज़ें इसमें हो सकती हैं। तब परिवार को चलाना भी भक्तिमय कार्य हो सकता है, अदरवाइज नहीं। हम्म? इसलिए भगवान के लिए कर्म करना जो है वास्तविकता में हमें संसार से स्वतंत्र कर सकता है, हमें सुखी बना सकता है। हाँ, ये अगर हम सिखा दें सबको, लेकिन हमें इस पर पूरा बिलीव नहीं है। हम अथक प्रयास करते हैं आ, पैसा कमाने का, बड़ा बनने के लिए, नॉलेजेबल बनने के लिए, फेमस बनने के लिए, सुंदर बनने के लिए, इन्फ्लुएंस करने के लिए बहुत प्रयास करते हैं, लेकिन हमारे जीवन में सुख उतना ही आएगा जितना लिखा हुआ है। आप चाहे जितना भी दौड़ दौड़ लगा लो, आप कर ही नहीं पाएंगे, हम उसको अचीव ही नहीं कर पाएंगे, क्योंकि हमने कुछ ना कुछ गलत किया हुआ है। और यदि हम अपना सही करते जाएं, अब सही करने का मतलब ये नहीं है हम किसी को दुख नहीं देते हैं, हम हाँ सतोगुण में रहते हैं, इससे भी काम नहीं चलेगा, क्योंकि चलते हुए, पानी पीते हुए, हर करते हुए जीवाणु मारते हैं, पाप हो ही जाते हैं। संसार में जब तक हमें कुछ ना कुछ कर्म इकट्ठा हो जाता है, है ना। जैसे हम भगवान कहते हैं ना, भुंगते थे तोगम पापम या चिंत पचंती कारणात्, तो मतलब कि कोई अगर बेचारा खिचड़ी खा रहा है, खिचड़ी, लेकिन खिचड़ी खाने में आनंद ले रहा है, उसको मालूम नहीं है कि भगवान को अर्पित करना क्या होता है, thank you क्या होता है, पैसे लगाए थे मैंने, मुझे, मैं सादा आदमी हूँ, मुझे खिचड़ी अच्छी लगती है, भाई थोड़ी सी दही दे देना जी, थोड़ा सा अचार दे देना, that's it. तो भगवान कह रहे हैं ये व्यक्ति भी पाप खा रहा है, हाँ, क्योंकि ये अपने लिए कर रहा है।
हुँ? इसके अंदर दूसरों के करने के लिए नहीं है, इसके अंदर भगवान के लिए करने के लिए नहीं है। तो इस प्रकार से सतोगुणी व्यक्ति भी जो किसी को कष्ट नहीं दे रहा है जीवन में, सो कॉल्ड, वो भी पाप कर रहा है, इसलिए उसके जीवन में भी दुख आता है। उसके जीवन में बुढ़ापा आएगा, बीमारियां आएंगी आएंगी, कितना भी ग्राम, ग्रामीण क्षेत्र का ही व्यक्ति क्यों ना हो, है ना। कई बार गाँवों में लोगों के अंदर बड़ा ये होता है, देखो जी हम तो सादा जीवन बीते हैं जी, देखो जी शहर में क्या है जी, देखो जी दूध, कोई दूध मिल रहा है जी, प्लास्टिक मिल रहा है जी, हमारे यहाँ देखो जी क्या शुद्ध दूध दूध मिल रहा है जी। दूध पीना जीवन थोड़ी है। हम्म, दूध पीने वाला मरेगा नहीं क्या? चैतन्य चरितामृत में तो खास तौर पे दूध पीने वाले ब्रह्मचारी को संकीर्तन से बाहर फेंक दिया था महाप्रभु ने। दूध पीता है तो दूध पीने वाले को एलिजिबिलिटी है कि तुम महाप्रभु का संकीर्तन देख सकते हो, या आपको शुद्ध दूध मिल रहा है या आपको शुद्ध हवा मिल रही है, is it an eligibility to worship Krishna, है ना, टू प्लीज कृष्णा? नहीं। इसीलिए वहां पर भी दुख है बहुत सारे। गांव के लोग शहर की तरफ भाग रहे हैं, शहर के लोग गांव की तरफ भाग रहे हैं। ये समझने का प्रयास करना पड़ेगा। और हम लोग बहुत प्रयास कर रहे हैं सुखी होने के लिए। तो सुखी कैसे हुआ जाएगा? यदि कोई भगवान के लिए कार्य करे, हम्म, अपने कर्मों को सुधारे, क्योंकि कर्म के फल हमें देने के लिए कोई आता है। कोई हमारे साथ चीटिंग करता है, बच्चे कहते हैं इसने मुझे मार दिया, इसने मुझे ये कर दिया, या माता पिता बड़े परेशान हो जाते हैं, खासतौर पर माएँ, मेरे बच्चे का शोषण हो रहा है, हम्म, नहीं उसके साथ अत्याचार हो रहा है। किसी के साथ अत्याचार हो ही नहीं सकता है, कैसे हो जाएगा आपके बच्चे के साथ अत्याचार? <laughs> क्योंकि कृष्ण सबके रक्षक हैं, हो कैसे सकता है? कोई करना भी चाहे तो जाको राखे साइयां मार सके ना कोई, हो ही नहीं सकता है। ये हमारा भ्रम है। हमारा काम केवल है उसको सच्चाई के रास्ते पे चलना सिखाएं, उससे वो सारी मुसीबतों से निकल जाएगा। लेकिन हमारी फिलॉसफी कमज़ोर है, तो इसलिए यहाँ बता रहे हैं Svāyambhuva Manu कि तुम्हारे भाई को किसी ने मारा नहीं है। Don't think ये कुबेर के उसने मार दिया और तुम इतने गुस्से में आ रहे हो, मटेरियल थिंकिंग। प्रत्येक जीवात्मा का जन्म मृत्यु तो समस्त कारणों के कारण परमेश्वर द्वारा ही होती है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि परमेश्वर हमारे जीवन में असली मुसीबत है, जैसे कि हिरण्यकशिपु सोचता था कि विष्णु ने मेरे भाई को मार दिया, हाँ इसको नहीं छोड़ूंगा। इसलिए अपना बेटा जब विष्णु का नाम लेता था तो गुस्से में आ जाता था कि यही तो है मेरे भाई का हत्यारा। हाँ, तो इसका मतलब ये नहीं है कि हमारे जीवन में दुख भगवान दे रहे हैं, इसका मतलब ये है कि he is the ultimate governor. जैसे कि भारत के प्रधानमंत्री ने, राष्ट्रपति ने, सुप्रीम कोर्ट के जज ने कोई संविधान बना दिया, मान लेते हैं कुछ भी, कि माना सात बजे के बाद जो लाइट जलाएगा उसके ऊपर पाँच लाख रुपए का जुर्माना होगा। आठ बजे के बाद मान लीजिए सोने मैंडेटरी कर दिया, अब किसी ने लाइट जला ली, आठ लाख का जुर्माना आ गया। तो आप ये नहीं कह सकते कि ये जुर्माना मेरे जीवन में सुप्रीम कोर्ट के जज ने दिया, राष्ट्रपति ने दिया इत्यादि। मैंने उन नियमों का पालन नहीं किया, इसलिए यहाँ की एनफोर्समेंट एजेंसी ने मेरे ऊपर ये लगा दिया।
लेकिन अगर कोई कार्बन बचाता है, कार्बन सेवर को अवार्ड मिलता है ना, कोई लाइट बचाता है, ग्रीन करता है, तो उसको सरकार इनाम दे रही है माना, और पेड़ काटने वाले को जो सजा दे रही है। तो हम सरकार के अनुसार चलेंगे तो हमें रिवॉर्ड मिल जाएगा। प्रॉब्लम हमारी है कि हम नियमों में बंधना नहीं चाहते, हम सुनना नहीं चाहते किसी की, हम अपने हिसाब से जीना चाहते हैं। यही हमारी समस्या है। हम्म? तो भगवान करने वाले हैं, बट भगवान नियम बनाने वाले हैं। भगवान हमें कर्म करने के लिए फोर्स नहीं कर रहे हैं। कर्म हमारे हैं, नियम भगवान के हैं। इसलिए बोला जाता है कि भगवान ही करने वाले हैं। लेकिन भगवान का जो पुलिस डिपार्टमेंट है या जज में तो कोर्ट सिस्टम है, वो बड़ा ज़बरदस्त है। उसमें कोई सुनवाई का चक्कर नहीं है, केस की तारीख का चक्कर नहीं है उसमें, उसमें कोई गवाही नहीं है, क्योंकि भगवान ने 24 आवर सीसीटीवी कैमरे लगा रखे हैं। सीसीटीवी कैमरे कई बार पिलर के पीछे, दीवार के पीछे, पलंग के नीचे नहीं चलते हैं, लेकिन भगवान के कैमरे हर जगह चल रहे हैं। इसलिए वहाँ की अदालत बड़ी क्विक है। हाँ, ये समझना पड़ेगा। हम्म? तो इस प्रकार से भगवान ही हर प्रकार का के नियंता हैं, कंट्रोलर हैं, सज़ा देने वाले हैं। लेकिन हमारे कर्मों के अनुसार तो हमें समझना पड़ेगा कि हमें अपने कर्मों को सुधारना है कि हे ध्रुव महाराज, इसलिए आप समझिए इस बात को कि आपको दुख देने वाले ये यक्ष नहीं है। स एव विश्वं सृजत सृजति सृजति स एवावति हन्ति च अथापि हान अहंकारांचते गुणकर्म भी। श्री भगवान ही इस भौतिक जगत की सृष्टि करते हैं, पालन करते हैं, यथा समय पर संहार करते हैं। किंतु ऐसे कार्यों से परे रहने के कारण वे ना तो अहंकार से और न ही प्रकृति के गुणों द्वारा प्रभावित होते हैं। जैसे हम सुनते हैं कि कोयले की दलाली में रंग काला, आदमी कोयले की कुछ बिजनेस करेगा तो कोयला कहीं ना कहीं वो काला हो ही जाएगा, वहाँ थोड़ा सा धुआं उड़ता रहता है, कोयले की धूल वो काला कर देगी हर चीज़ को, है ना। तो ये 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 सिस्टम भगवान पर लागू नहीं होता है कि भगवान जब इस सृष्टि में क्रिएशन करते हैं तो उनके अंदर भी थोड़ा रजोगुण आ जाता है। जैसे हम सुनते हैं ना, ब्रह्मा जी ने क्रिएशन करी तो एक स्त्री बनाई तो स्त्री के प्रति आसक्त हो गए। ये भगवान के साथ लागू नहीं हो सकता है। हुँ? या भगवान ने तमोगुण में शिव जी एकदम से पागल हो गए हैं और संसार का नाश कर रहे हैं, वो भूल गए क्या ख़त्म करना था क्या नहीं ख़त्म करना था, माना ऐसा नहीं है। हाँ, so Krishna is always above the material modes of nature, प्रकृति के गुणों के ऊपर हैं। तो इस प्रकार से समझने की बात यह है कि आप भगवान को कभी नहीं मान सकते कि भगवान का दिमाग ठीक नहीं है, कंटामिनेट हो गए, गलती कर दी, भूल गए, इत्यादि इत्यादि इत्यादि, क्योंकि वो तीनों गुणों से परे हैं। हमारे डिसीजंस में गलती होती है because हमारे डिसीजन तमोगुण, रजोगुण, सतोगुण से प्रभावित हो जाते हैं, लेकिन भगवान के डिसीजंस कभी गलत नहीं हो सकते, इसलिए हमारे साथ जो हुआ वो गलत हो ही नहीं सकता है कभी।
क्योंकि भगवान हमेशा शुद्ध सतोगुण में रहते हैं। ना ही आप ये कह सकते हैं कि चलो भगवान तो अच्छे हैं, लेकिन कई सारे देवी देवता हैं, एनफोर्समेंट के लोग हैं, ये घूस खा के कुछ गड़बड़ तो कर सकते हैं ना। उस आदमी ने कोई जादू टोना किया, किसी देवता को पटा लिया और बोला इसके घर में नाश कर दो, ये सब बेकार की बातें हैं, ऐसा पॉसिबल नहीं है, क्योंकि देवी देवता भगवान के ऊपर कैसे जा सकते हैं भला। हाँ, तो ये समझने की बात है। अगर है ना, उसमें भी हमारे कर्मों का कुछ है। अगर ऐसा नहीं होता तो भक्ति विनोद ठाकुर का एग्जाम्पल देखिए आप, भक्ति विनोद ठाकुर ने उस सन्यासी को पकड़ दिया, उस सन्यासी ने भक्ति विनोद के लिए इतना बड़ा जंजाल कर दिया, भक्ति विनोद ठाकुर के बच्चे मरने मरना आसन्न हो गए, भक्ति विनोद ठाकुर को भी बहुत तेज बुखार हो गया जिस दिन फाइनल जजमेंट होना था वो तांत्रिक का, लेकिन फिर भी वो तांत्रिक अल्टीमेटली सजा को प्राप्त किया, भक्ति विनोद ठाकुर का कुछ भी नहीं कर पाया। तो टेम्परेरीली कभी ऐसा लगेगा कि किसी का जादू टोना, किसी का इन्फ्लुएंस काम कर रहा है, लेकिन वो काम करेगा नहीं, वो हमेशा प्रतीत होगा, क्योंकि भगवान इज ऑलवेज इन कंट्रोल। ये हमें समझना पड़ेगा कि वो प्रकृति के गुणों में कभी भी लिप्त नहीं है, कभी भी उससे तृप्त नहीं है, वो इसके ऊपर है। इसलिए उनके हर डिसीजन को, उनके हर चीज़ों को हमें एक्सेप्ट करना पड़ेगा। That is good for us, हमारे कर्मों का फल है। हाँ, इसलिए हे ध्रुव महाराज, इस बात को समझिए कि तुम्हारे साथ जो भी हुआ है वो तुम्हारे उस, उस तुम्हारे भाई के कर्मों का फल है। भगवान के कोई निर्णय है जो कि बिल्कुल सही है। क्यों गुस्सा दिखा रहे हो किसी और के ऊपर, है ना? इसने मेरे साथ ऐसा कर दिया, इसको छोड़ूंगा नहीं, या इसने ऐसा कर दिया, ये सब छोड़ दीजिए और आप, आप भी शांत हो जाइए, भगवान के नामों का जप कीजिए। हरे कृष्ण। श्रील प्रभुपाद की जय, ग्रंथराज Srimad Bhagavatam की जय।